स्वराट जनरी विजावादा बेगन साइबा, हमें माफी बख्षतो, एक भार फिर से हमें मुझ की खाने पड़ी हमारे हशम कातरत की तरफ दोड़े, लेकिन... लेकिन क्या? उनको पीठ दिखाकर भागा है? नहीं, बेगम साइबा अगर मरहट्टे मिलते, तो हम उनसे लड़ते, या फिर कटकर मरते लेकिन हम जिने मरहट्टे समझ कर जिनके पीछे दोड़ रहे थे मरहट्टे नहीं, बैल थे वो मरहट्टे दगावाज है बैलों के सिंग पर मसाल बान के कातरज खाट में छोड़ दिये और हम बैलों के पीछे दोड़ रहते हैं और वो मकार मराठे खागे पता ही नहीं चला फिर कहा गए होंगे वो बेमुरुवत महीं ने सुना है सिवा को काला जादू आता है कायब हो जाता है वो हावा में खावोष मेवकुद निकल जाओ यहां से बेग्रम साइबा हाकीम को बुलाओ नहीं नहीं वो सिवा हाकीम के भी भेस में आ सकता है पहले से ही यहां डर का माहूल है ठीक है लेकिन नवाप साब हुकूम साहिस्तरगान साब का कतल हो गया क्ये घरल्या नियोजाना प्रामाणम मोहिम चोख पार पढ़ ली प्रश्ण पढ़ला असल कि मराठे आले कुठून गेले कुठे आने आले कसे शिवाय सिवाची नजर आने चित्याची चड़प कायस्ते यहाचा थरार्ख स्वता खाना ना अनुपवला शाहिस्ते खान अमच्या समशेरी खाली आला परन्तो तो जिवनता है कि मेला यहाँ खबरीच्या में आतूरते नवाट पातो हाँ राधु खान जीता है तुमच्या समशेरी था तड़का बस लाए अपर त्योत्यों तेच्चा हात्ता हो बस लाए आन तेच्ची तीन पोट तुटली राधु जीता है पत्यों, हमारे जान्शी तुम्हें मुगलिया सल्तनत का आला उम्राओं बनते देखना था तक्खन का ताज तुम्हारे सर पर सच्ता देखना था लेकिन हमारे सारे खाव मिट्टी में मिल गए हमारे हिपाज़त करते करते तुम अल्ला को प्यारे हो गए या खुदा हमारे जान्शीन पते को जन्नत अता फर्मा आमीन वो मराठे घदार है मकार है हम उन्हें लेस्तो नाभूरत कर देंगे अपनी पूरी ताखत लगाकर उनसे जूजदा है वाँ हमचा कयास बोरोबर होता अगड़यन आता शाहिस्तेखांत सवतालून प्रतिहल्ला करना आपने नागाचा शेप्टावर पायतीला प्रत्युत्तरा दाखलतों केवळ फुद्गरणार नहीं तर अपने दौश करनायाचा प्रयत्नकरणार आपने वेरीत सावत चाला पायचे राज, तुमी कायबीचे नता करनागा या असलेन आगालचे डोस्के और पायदियून त्यांचे जहरीला दातकसा तोड़ाईचे आमी बराबर जानतुलिया आलचे चापया मुले चावणी आदिस धास्तावलिया आता परत जबर हल्ला चरणूंग आमी इस खान मारतुलिया नाई ये साजिया उन्हा हल्ला करना धोक्याचा आहे आपने चापया मुले खानाची चावणी आता सावत जाली अचना खासा शाहिस्ते खान आणी त्याची एक लाखाची फाउज यांचा वर आपनी दहशत बस्तेली आहेच परन्तु चवतालून खान स्वराज्या वर चालून येन्या आधी स्वराज्याचा सरहद्धी मजबूत करना गर्जीचे सर जराओ, तुमी गुंजण मावर रोहिड खोर आणी स्वराज्याचा वेशिन वर जाकता पहारा बसवा आना जराओ, ये सा जराओ, उन्या जवल्चे सगय गड़कोर कजाग जूसते भाणते ठेवा गड़ांचा घेर्यान मदे भिल्ल रामोशांचे तीर कामठ्याचे पहारे बसवा वहिर जी, नेतोजिरावान हारकारा धाड़ा तैंची खुर्चला घोडी स्वराज्याचा सरहद्धी वर दवड़ ठेवायला संग आणि तुमी स्वता खानाचा प्रत्य खल्चाली वर लक्षडेवा गड़ैनों घाईकर, आपन सग्ले जन कोंधाने वर आहों ये जस्वन सिंगाला कल्णया आधी गड़ उतारवा अन्राज तुमी? सुवेदार आमी स्वता कोंधाना लड़ाउतों जस्वन सिंगाला इथन जुलाउतों अल्ला ये मरहट्टे कब आये, कैसे आये कहा से गायब हुए ये पता ही नहीं चला शैतान है ये मरहट्टे कितना भी पीचा किया फिर भी हात नहीं आये ये कमबक्त मरहट्टे हवा की जोके के तरह आये और तुफान की तरह गायब हुए धर्ती निगल गई है आस्मा हमारे हशम कहते हैं कि शिवा को भूत्पिशाज का जादू आता है हमाश भूत्पिशाज जादू टोना नहीं आये याकिनन गद्दारी है गद्दारी हमारा ही कोई सर्दार वो सिवा से मिला हुआ है लाखाची फाउज, हत्ती, घोड़े, तोफा बड़े-बड़े सर्दार, उम्राव, योड़ी-मूटी गस्त, कड़क, चोक्य, पाहरे ये सार भेदूल, राजे लाल महालात पोसले, अंट ये खाना वर जड़ब गातली क्योड़ा गोटा हाँ पारता पराकरम? खरा है मात्रहाग हाव खानाचा वर्मी बसला स्रणार जीवावर्च संकट बोटान वर निभावलखर परन्तु एक लाखाचा फवजेची उडालेली सुस्ती, उद्वस्त धालेली चावणी, जवल्चा लोकांची, सर्दार उम्रावांची अस्तव्यस्त पड़लेली प्रित्त आणि त्यासा लाड़का मुल्गा फथे खान्यासा मृत्यू यह सर्वान्सास खाना जबर धक्का बसलासे, राजेनी थेट महालात कुसुन, सर्पाचा शेट्टावरस पाय थेवला, अथा तो जखवी जालेला सवताल्डेला विशारी सर्प उल्टुन डंख मारनार हे नक्की, आपलाला अधिक सावत रहेले पायजे, अधिक सुरक्षित असापवित्रा घयला हवा, राज, त्या खाना चद्जानाना धायमुक्रोनर अड़त्यत्यत्वागा, अधियत्तों सरदर्, मरट कवाल, अनकवागेल, कुट्टगायमस जलू, यहताजी चर्करतास। अधिया, आन्छान भी त्यादा थोटका हाद गयों, दिल्लीला कसद जाओ, हाथी चर्करतास। नाई बैच, शत्रूला कमी लेखुन गाफिल रहन, यहाला राजनीती मनत नाहिए। जाहिस्ते खानावर केलेलें हल्य मुढ, एकतर खान गाबरला आसे, नायतर धिवचला गेला आसे. जर खान गाबरला आसला, अदर त्याला आणकी दémentलेख्याद दाखाउन, त्याच्च्च्य करण केलिया पाई जट्यूर्य कीलिदिगेल. असला गेला असला, तर्मात्रा उखड होई, सबब तुमी तुमची मानसा घ्योंद पुना पुन्यात्चा। जी राजु, पर तिकड़ दोन कराईज कायों। बहिर जी, यह हल्याना अपन शाहिस्ते खानाचा शेप्टावर पाई दिला है। त्याना पुना भणा गाडायचा आद त्याला पुर्ण पने ठेचला पाई चे। उन्यात्चा खानाचा च्छावनी दहशत बस्रवा। जर मराठे सववा लाखाचा फाउजेत घुसून पुर्निश करना रहा हाताची तीन बोट छाटू शक्तार। तर्टेच मराठे कुर्णी साथी चुक्णार्या मुंड्या सुथा वर्चावर छाटु शक्तार मराठे मोहिम पूर्ण के लिए शिवाय गप्प बसनार नाहीं त्या मुड़ पुना हल्ला होव शक्तों जी राथ हुदूर हमारे नजरबाजों ने पुक्ता खबर दिये कि सिवा और उसकी पूरी टोली यहां छापा मारने के बाद कुंडाना गई यह कैसे हो सकता है कि लिए कुंडाने को घेरे हमारे जस्वन सिंग जी खड़े है वो भी दिन्द राथ उनके रहते यह बात मुम्चिन ही नहीं है नम्शुद्दीन शाहिद आपके नजरबाजों से कोई गल्टी हुई है महाराजया जस्वन सेंग मुगलिया सल्तनत के वफादार है इमानदार है हमास इमानदार खाक में गई इनकी इमानदारी अगर ये मुगलिया सल्तनत से वफादार थे तो इनकी आखों के सामने सिवा की टोली लाल महल में कैसे दाखिल हुई पूछो पूछो जस्वन सिंग से उना में दाखिल होने के परवानों पर सिवा की महर की इजाज़त किस ने दी और इस गदारी के लिए सिवा से कितनी अशर्फिया ली माफी भुजूर शायद आप से कोई गलत फेमी तारतलब खान तुम इनकी वकालत मत करो एजस्वन सिंग सिवा के साथ मिला हुआ है इनों नहीं सिवा को छावनी में घुषने की तरकीब बताई और इन ही की वज़े से सिवा पूंडाना तक सही सलामत पहुचा है अमोश नवाब साभ हमारे खून में दगाबाजी ना हुए है इसका नमक उचसे वफादरी ये हमारा उचूल होवे है उगलिया सल्टनर से वफादरी हमारा धर्म होवे है कसम एक लिंगी जी की एक बात सब को बोल देता हूँ अगर किसी ने हमें गद्दार कहा तो यहां कोड की नदिया बहेंगी रास्वन सेंग रास्वन सेंग और खालीद मिया यहाँ, बोलू डर लग रहे हैं? डर, किसे बात का? अरे क्या हुआ? पता नहीं? वो सिवा जी बड़ा खातकी है फूतों की जैसा कब आया, कब गायव हो गया, पता ही नहीं चला आना जादू टोना जानता होगा शायद बिल्कुल देखा नहीं आया काम करके चला गया मुझे तो लगता है वो सिवा की सच में जादू टोना जानता है इसलिए हुआ है और मियां आप भी सुनो वो सिवा की आदमी वापस आएंगे मुझे लगना है और और हम लोगों की जान ले जाएंगे या खुदा, क्या सच करे हो मा कसम, आपकी कसम आप तो मेरी ही हो आपकी कसम, जुड बोलूगा मै वो सिवा जी वापस आएगा और राजा अंदर होगा, तो पहले कौन मरेगा? पेरेदार कहने कि हम अभी तो खान साब की उंगलिया खटिये वो गर्दन मारने तो जरूर आएगा जलो, यहां से भाग जाते हैं कारतलप खान, हमारे नजरबाजों ने खबर दिये कि सिवा और उसकी पूरी टोली, किल्ये कॊंडानापे है इसी बात का तो आमें फायधा लेड़न होवे है वो जब कॊंडानापर है तो फिर उसका मुल्क संबालने, क्यूंड होवे है यही मौका है सिवा की मुल्क और किल्यें पर हमला करने का लेकिन सिवा का सिपेस अलार बड़ा जावाज और सम्शीर वाद्धर है, वो कुंडाना पे नहीं है, हमें बच्च कर रहना होगा उससे नेतो जी पालकर नाम है उसका, उमर खिण में हमने उसे देखा है, देखी है उसकी सम्शीर की धार कारतलव खान, उसे एक नेतो जी से क्या डर, असम एक लिंग जी की, हमारी सम्शेर की धार से आप वो शिवा नहीं बचेगा, ना वो नेतो जी बचेगा, हमें अब और देर नहीं करने चाहिए, सिवा का मुल्क और किले काबीस करने चाहिए, दुरुस्त फरमाया, अब हम कों और चोकिया बढ़ाते हैं, और उस सिवा और उसकी टोली को वही रोक के रखते हैं, अगर उस नेतो जी ने बाहर से अमला किया, तो उसके साथ उसके टोली को वही खत्म कर देते हैं, सुना है कि राजबेड पर सिवा का परिवार और उसकी मा साथ रहती है, और हमने ये भी सुना है कि सीवा की मा जीजा बाय उसकी ताकत है होसला है सीवा का वही होसला हम तोड़ देंगे नवाब साहब की तब्यट ठीक होने की बाद उनके हुकम से ही हम मोहीम पर निकलेंगे या अल्ला यह क्या हालत हुई है नवाब साहब के इतने बड़े हमले से जान बच्ची है यह अल्ला की ही रह्मत है सीवा बड़ा खतरनाक है सीवा कुझी भी कर सकता है अब हमें यहाँ ज्यादा दिन नहीं रहना चाहिए अब हम हुजूर के पास बैठेंगे या अल्ला, हुजूर को होश आ गया हुजूर, अब आप आराम फर्माईए हजरत, हमें बहुट डर लग रहा है जब जब उस नापाक हमले के बारे में सोचते हैं तब तब हमारी रूख कहा पुटती है लोग बोलते हैं वो सीवा बोतों का जादू टोना जानता है कहीं से भी आ जा सकता है शैतान है वो हमारा फत्य यहां मारा गया हमें इस मन्हूस जगे में नहीं रहना है हम आवरंगाबात लोट जाते हैं यही हमारी तमन्ना है कराता है बावर भी आवर्श कर देंदा पायत बावर भी आवर्जा कर दोंक वोलोगान तեղ आवर्श जान देंदा जावर्श करता रहुर कर देंदा अब आप सब, अब आपके तबियत कैसी है? थोड़ी नासाज है, अल्ला ताला की इनायत है आपकर, बहुती जल्दी ठीक हो जाओगे, हुजूर, हम किले पुरंदर पर हमला करने के लिए तयार है, हम तीस हजार की फोज लेके राजगड पर चड़ाई करने बाले, आपके हुक्म के लिए रुक्य है, हमें रुखसत होन करने के लिए शाही खुक्म गिया जाए नवाप साब, नहीं कारतलब खान, अब हमें जंग नहीं लड़ने है, पुना से औरंगबाद जाने का वक्त आ गया है, शमसुद्दिन खान, पहरे उठाओ, और औरंगबाद जाने का शाही इंतजाम करूँ, और कारतलब तुम, फौज का पहरा उठा दो, हम कल ही औरंगबाद के लिए रवान हो, और जस्वन सिंग आप, आप यहीं रहे, याद रहे, हमें कोंधाना पे फटेश चाहिए, कोंधाना हमें मुगलिया सल्तनत में शामिल करना है, अशिस दहश्रत बसायला हवी, हत्ती वरुन साख्रयवाटा, तोफानन बत्ती द्या, विजय जल्लोष करा, सारा रहे तेस कड़ुद्यात, शाइस्त खानाची कशिप्पजीती जाली थे, आउसेन, आमी सद्रेवर वर्दी देऊं जेतों, पंत, खानावर जालेले हल्या मुळे, मुगल शाहिस सांगलास हादरा बसला, राजेन चाया भीम पराक्रमाने, शाइस्त खानास अशिय अद्दल घडली आहे, कि या जन्मीच काय? पुर्चे साथ जन्म, तो स्वराज जाकडे वाकड़ा नजरेन पहाणार नही, तुम्चा पाठीशी आई जग्दंबा भवानिचा सतत जात्ता पहारास्तो, यश्वंतवा, उदंड यशस्विभाराजी, तुम्चा पराक्रमासे डंके सर्वत्रवातु देर, अम्ही मावरे, तुझी लेखरे, तुस्वराज जन्मी दिजामादा। है जड़ो भवानिचा, इसक्ष राज 24 दट तू मावरे, तू सौ जenti स्वरे ट लेंता तुम्हीं,